एक व्यक्ति को बदमाशों ने मारपीट कर जख्मी कर दिया है। यह मामला हिलसा थाना क्षेत्र के बरखंदा गांव निवासी अनूप गोप के पुत्र भोला गोप के साथ किया जाता है। बताया जाता है कि मंगलवार की रात्रि में हिलसा थाना क्षेत्र के बरखंदा गांव निवासी अनूप गोप के पुत्र भोला गोप अपने छोटे भाई रंजीत गोप के यहाँ से खाना खाकर सोने के लिए संजीत गोप अपने भाई के यहाँ जा रहे थे। इस दौरान गांव के गलियों में कुछ बदमाश उन्हें छेक लिया और उन्हीं के लाठी से उनके सर पर प्रहार किया और उनके साथ मारपीट किया, जिसमें वह बुरी तरह जख्मी हो गए हैं। हालांकि वह शोर शराबा करने लगे। इस दौरान आसपास के लोग जुटे और उन्हें आनन फानन में हिलसा के अनुमंडलीय अस्पताल में लाकर भर्ती कराया है, जहां उनका इलाज चला। परिजनों ने ये भी बताया कि उन्हें लाठी डंडे से प्रहार किया है। ये बुजुर्ग व्यक्ति हैं और इनका कोई नहीं है, भाई पर ही आश्रित रहते हैं। फिलहाल इनका इलाज हिलसा के अनुमंडलीय अस्पताल में चल रहा है।